हेलो फ्रेंड्स, पुराना लखनऊ नॉनवेज डिशों के लिए फ़ेमस है और आज हम उन्हीं में से एक डिश bhuna mutton की रेसिपी आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो जो इसके मसाले हैं वो बहुत ही यूनिक हैं। जब हम इन खुशबूदार मसालों में मटन को बनाकर तैयार करेंगे तो ये मटन बहुत ही जायकेदार बनकर तैयार होगा। तो आइए देख लेते हैं इसे हम कैसे बनाएंगे। bhuna mutton बनाने के लिए हमने लिया है 500 ग्राम मटन। तो इसको हम 2-3 पानी से धो लेंगे और इसको हम किसी जालीदार बर्तन में करके रख देंगे, जिससे कि जो पानी है वो अच्छी तरीके से ड्रेन हो जाए। आज हम मटन बनाएंगे एक नए तरीके से, जिससे कि मटन में स्मेल भी नहीं रहे और जो पीस हैं वो एकदम से सॉफ्ट बन के तैयार हो। मटन को मैरिनेट करने के लिए 100 ग्राम दही को विस्क से फेंट कर इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही कुछ सूखे मसाले ऐड कर देंगे। तो इसमें हाफ टी स्पून हल्दी powder, half teaspoon red chilli powder और 1 टीस्पून धनिया पाउडर और साथ ही 1 चम्मच हम ऐड कर देंगे इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट और टेस्ट के अनुसार नमक। तो यहाँ पे हमने हाफ टी स्पून लिया है। अब हम इन सभी मसालों को स्पैचुला की मदद से मिक्स कर लेंगे। तो अभी हमने इसमें सिर्फ बेसिक मसाले ही ऐड किए हैं। तो इस तरीके से मसालों को मिक्स करके 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए हम छोड़ देंगे। जब तक हम मटन बनाने की तैयारी करते हैं तब तक के 15 से 20 मिनट कब निकल जाते हैं मालूम नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से जब हम मटन को बनाएंगे तो इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा और यूनिक आता है इसमें। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइए। आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक कर लीजिए और फैमिली को शेयर कर दीजिए। अब हम मटन को कवर करके रेस्ट करने के लिए रख देंगे। मसाला बनाने के लिए हम 8 से 10 काजू और 7 से 8 बादाम और 2 चम्मच ग्रेटेड कोकोनट पाउडर ले लेंगे। और साथ ही मटन में तड़का लगाने के लिए एक प्याज काट लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक प्याज को पतला पतला चॉप कर लिया है और साथ ही कुछ हम साबुत मसाले ले लेंगे। 1 चम्मच सफ़ेद जीरा, 8 से 10 दाने हमने काली मिर्च के लिए हैं, 3 से 4 टुकड़े हमने लिए हैं दालचीनी के और थोड़ा सा एक टुकड़ा लिया है जायफल का और 4 से 5 हरी इलायची लिए हैं और एक बड़ी इलायची, थोड़ी सी जावित्री। तो यहाँ पर हम मसालों को रोस्ट नहीं करेंगे, तो मसालों को हम इसी तरीके से मिक्सी के जार में ऐड करके ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पे हम छोटे वाले जार में डाल देंगे सभी मसालों को और साथ ही ऐड कर देंगे जो ड्राई फ्रूट्स के मसाले हैं तो उसको भी हम ऐड कर लेंगे, क्योंकि जब कम मसाले होते हैं तो वो प्रॉपर तरीके से ग्राइंड नहीं होते हैं। इस तरह हम दोनों मसालों को ग्राइंड कर लेंगे। जार में हम बिना पानी डाले पहले मसालों को क्रश कर लेंगे।
जब हम इस तरीके से पाउडर बना के तैयार कर लेते हैं, जब इसके बाद हम पानी ऐड करके जब हम पेस्ट बनाएंगे तो बहुत ही फाइन और स्मूथ पेस्ट बनके तैयार होगा। आप मसाले को जितना फाइन पीस कर जब मटन में ऐड करेंगी तो फ्लेवर और खुशबू उतनी ही अच्छी आएगी। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं। अब हम इसको अगेन ग्राइंड कर लेंगे जिससे कि ये स्मूथ पेस्ट बनके तैयार हो। मटन का जो फ्लेवर है, जो टेस्ट है, वो सिर्फ और सिर्फ इन्हीं मसालों पे है। अगर आप जितना अच्छा इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेंगी उतना ही जायकेदार आपका मटन बन के तैयार होगा। तो ये है भुना मटन मसाले की जान। तो इसको देख लीजिए कि इस तरीके से हमें पेस्ट बना के तैयार करना है। तो ये सारे मसाले हमने तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम तैयारी करते हैं तड़के की। और हमारा मटन भी मैरिनेट हो गया है। तो हम बनाएंगे मटन को कुकर में। आप अगर डेगची में बनाना पसंद करते हैं या डेगची में बनाना चाहते हैं तो आप डेगची में बनाइए। जब हम मैरिनेट किया हुआ मटन बनाते हैं तो वो बहुत जल्दी कुक हो जाता है। तो इसके लिए हम पहले तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और एक पत्ता पहले ऐड कर देंगे। उसके बाद में हम प्याज को ऐड करेंगे। प्याज को हम यहाँ पर कंटिन्यू चलाते हुए फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हम प्याज को पाँच से सात मिनट तक फ्राई करेंगे। जब हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इसके बाद में हम जो मैरिनेट किया हुआ मटन है उसको इसमें ऐड कर देंगे। मटन को हाई फ्लेम पे हम कुछ देर भून लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। ये टोटल ऑप्शनल है, ये हम सिर्फ कलर के लिए ऐड कर रहे हैं। इसको हम मैरिनेट करने के टाइम पे भूल गए थे तो इसको हमने इस टाइम पे ऐड कर दिया। इसमें हम पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। मटन अभी दही के पानी में और अपने जूस में कुक होगा। अभी हम हाई फ्लेम पे मसालों को अच्छी तरीके से भून लेंगे। जब मटन में प्रॉपर तरीके से हीट लग जाएगी तो इसके बाद में हम इसको कवर कर देंगे। इस तरह जब मटन पानी अच्छी तरीके से छोड़ देगा तो इसके बाद में हम लिड लगा के दो प्रेशर ले लेंगे। नॉर्मल तरीके से प्रेशर रिलीज होने के बाद में इसको हम चेक कर लेंगे। तो अभी मटन में जो जितना पानी है उसको हम हाई फ्लेम पे भून लेंगे। तो अब हम मटन को कंटिन्यू चलाते हुए भून लेंगे। तो जितना ये एक्स्ट्रा पानी दिख रहा है तो इसको हम सुखा देंगे जब तक कि इसका ऑयल रिलीज ना हो जाए। जब हम मटन को इस तरीके से भून लेंगे तो इसके बाद में जो पेस्ट तैयार किया है उसको इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इन सभी मसालों को चला के थोड़ी देर भून लेंगे। तो अभी हम सब मसालों को स्लो फ्लेम पे ही भूनेंगे जिससे कि जो मसालों का अरोमा है वो अच्छे से रिलीज हो जाए।
इस तरह जब तक ऑयल रिलीज़ ना हो तब तक हमें यहाँ पर मटन को भूनना है। जब मसालों के अरोमा की खुशबू आने लगे तो आप समझ लीजिए कि हमारा मसाला एकदम भुन के तैयार हो गया है। तो अब यहाँ पे मसाला भुन के दानेदार बन के तैयार हो गया है। तो इसमें अब हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले हम जार में जो मसाले हैं तो उनको हम धो के ऐड कर देंगे और साथ ही थोड़ा पानी और ऐड कर देंगे। तो कुल टोटल हमने यहाँ पे एक कप पानी ऐड किया है, क्योंकि हम भुना मसाला बना रहे हैं तो हमें ग्रेवी नहीं रखनी है, तो इसलिए हमें एक प्रेशर के लिए ही हमें पानी ऐड करना है। तो इसके बाद में हम कुकर में लिड लगा के एक प्रेशर ले लेंगे। मैरिनेट किया हुआ मटन बहुत जल्दी कुक हो जाता है। तो दो प्रेशर हमने पहले लिए थे और एक प्रेशर अभी लिया है। तीन प्रेशर में मटन बहुत ही अच्छे तरीके से गल के तैयार हो जाता है। नॉर्मल तरीके से प्रेशर रिलीज होने के बाद में मटन को हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा bhuna mutton तैयार है सर्व करने के लिए। तो आप इसे अपने मनचाहे डिश में सर्व कीजिए। शानदार bhuna mutton तैयार है। आपको कहीं भी किसी भी होटल में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरीके से बनाइए, खुद भी खाइए और फैमिली को भी खिलाइए। किसी को यकीन भी नहीं होगा कि आपने ये घर में बनाया है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप ट्राई करें तो अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिए। बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी बनके तैयार हुआ है। इसके फ्लेवर और इसका अरोमा आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो फिर मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।